हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम Pharmaceutical Engineering की यूनिट थर्ड स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हमारे दो चैप्टर हैं, एक हमारा drying है और एक हमारा है मिक्सिंग। तो मिक्सिंग को हम बाद में देखेंगे, पहले हम drying को Cover करेंगे। और drying के अंदर बहुत सारे Topic हैं, तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे drying क्या होता है, इंट्रोडक्शन, फिर drying के कुछ ऑब्जेक्टिव्स एंड एप्लीकेशंस के बारे में, उसके बाद हम drying की मैकेनिज्म पढ़ेंगे कि क्या मैकेनिज्म में लगती है। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम इसके पढ़ेंगे इक्विलिब्रियम और रेट ऑफ drying कर्व के बारे में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये भी इंपॉर्टेंट है। और इनकी थर्ड वीडियो में हम सारे ड्रायर्स के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो drying प्रोसेस आखिर होती क्या है, इस चीज़ को हम सबसे पहले समझें। तो हमारा जो वर्ड है drying, बहुत ही सिंपल वर्ड है, इससे हम समझते हैं सुखाना, मतलब कोई है जो सूख रहा है। और ड्राई का मतलब होता है सूखा हुआ, मतलब ये अभी हमारा जो पेज है ये हमारा एक तरह से कहें तो ये ड्राई है, क्योंकि इस पर कोई भी वाटर मॉलिक्यूल्स नहीं है, मतलब पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए ये क्या है हमारा ड्राई। तो drying सिंपल क्या है, सुखाना। और ये प्रोसेस का अगर सिंपल मतलब देखें तो पानी नहीं है, इसका मतलब क्या है कि हम इस प्रोसेस को कर रहे हैं, मतलब पानी को हम हटा रहे हैं। तो अगर हम इस प्रोसेस को समझें तो हम बोलेंगे कि it is the process of removal of small amount of liquid या वाटर या मॉइस्चर। मॉइस्चर भी हम इसी को बोलते हैं, जो हमारे छोटे-छोटे लिक्विड के कंपोनेंट्स होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, मॉइस्चर। तो यहाँ पे क्या है कि ये एक वो प्रोसेस है जिसमें हम वाटर या लिक्विड को या मॉइस्चर को रिमूव कर रहे हैं हीट के द्वारा। हमारी एप्लीकेशन ऑफ हीट के द्वारा हम क्या करते हैं, वाटर या किसी को रिमूव करते हैं, किससे, टू ऑब्टेन ड्राई सॉलिड। हम सूखे सॉलिड को प्राप्त करने के लिए या कोई भी हमारा सॉलिड प्रोडक्ट है उसको सूखा ड्राई करने के लिए। अब एग्जाम्पल, जैसे हम सबसे अच्छा एग्जाम्पल देखें तो क्या है, drying ऑफ क्लॉथ, जो हमारे हर घर में होता है कि कपड़ों को हम क्या करते हैं, धूप में डाल देते हैं। तो कपड़े क्या होते हैं, हम जब धोते हैं कपड़ों को तो वो गीले होते हैं, हो जाते हैं, उसके बाद हम उसको पहन तो सकते नहीं गीले, तो क्या है कि वो मतलब सूख जाते हैं धूप में, और धूप से हमको क्या मिलती है, हीट। तो हीट्स क्या करते हैं, उन कपड़ों के जो वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको वेपराइज करके उड़ा देता है और हमारे जो कपड़े होते हैं वो सूख जाते हैं। हम सिंपल एक डायग्राम की हेल्प से समझते हैं, ये रफ डायग्राम है। तो ये समझिए कि ये हमारा एक कोई भी पेपर है, पेज है या फिर कोई कपड़ा है जो क्या है, गीला है, ये हमारा पानी के मॉलिक्यूल्स इस पर लगे हुए हैं। इसके बाद हमने इसको धूप में डाला, धूप में सन ने क्या किया, इस पर मतलब हीट प्रोवाइड की। हीट प्रोवाइड करने के बाद हुई कि गेटिंग हीट फ्रॉम सनलाइट, जैसे इसने धूप से हीट को प्रोवाइड किया, ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं ये क्या होंगे, एवोपरेट हो जाएंगे और इस कपड़े से अलग होके ऊपर उड़ जाएंगे और हमारा जो कपड़ा है ये हमारा सूखा हुआ प्राप्त हो जाएगा, मतलब ड्राई पीस ऑफ पेपर या क्लॉथ, हमें ये क-, जो कपड़ा हमारा सूख चुका है। तो ये सिंपल हमारी एक प्रोसेस है drying की, जो आप यहाँ डायग्राम समझ, अगर आप ये एग्जाम में बना के आते हैं इसको, ये रफ डायग्राम है, आगे देख लेते हैं। और अब ये हमारी दो प्रोसेस के द्वारा होती है, इसको हम समझ लेते हैं। पहले हमारी है थर्मल प्रोसेस, दूसरी हमारी है नॉन थर्मल।
थर्मल हम वर्ड से ही समझें तो थर्मल का मतलब होता है हीट। तो क्या है कि यहाँ पे कुछ हीट का यूज़ हो रहा है, मतलब it involve the application of heat. तो इस चीज़ को हम मैकेनिज्म में समझेंगे आगे। और नॉन थर्मल क्या है कि इसमें मतलब हीट का यूज़ नहीं हो रहा है। अब हीट का यूज़ नहीं हो रहा है तो कैसे, तो हमारे यहाँ पे तीन तरीके होते हैं। एक हमारा स्क्वीजिंग है, यहाँ पे हमारी ये है स्क्वीजिंग, एक हमारी वाई एडजॉर्प्शन और तीसरी हमारी वाई एक्सट्रैक्शन। तो स्क्वीजिंग का है कि हमने जैसे कोई एक कपड़ा लिया और ये हमारे वाइट जो ब्लू कलर में आप देखिए ये हमारा वाटर कंटेंट है, मतलब ये गीला है कपड़ा। उसके बाद हमने इसको स्क्वीज किया, मतलब क्या है इसको निचोड़ दिया। ऐसे करके जब हम कपड़े धोने के बाद निचोड़ते हैं ना, यही है, हमने यहाँ पे क्या किया, निचोड़ दिया। और निचोड़ने के बाद होता क्या है कि जो हमारा वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं उसमें से वो हमारे ऐसे करके नीचे पूरे गिर जाते हैं और हमारा कपड़ा जो पूरा है हमें सूखा सूखा प्राप्त हो जाता है। पूरा नहीं सूखता पर इसमें वाटर मॉलिक्यूल रिमूवल हो जाते हैं। और हम अब डेफिनेशन वाइज समझे तो हम क्या कर रहे हैं, वाटर को रिमूव कर रहे हैं। उस हिसाब से ये हमारी स्क्वीजिंग जो प्रोसेस है वो क्या है, एक हमारी drying प्रोसेस है। तो यहाँ पे देखिए आप सिंपल डायग्राम से समझ चुके होंगे। दूसरा हमारा क्या है, वाई एडजॉर्प्शन। अब आप लोगों ने कभी-कभी देखा होगा जिसको हम बोलते हैं कि जैसे कभी किसी फर्श पे पानी गिर गया तो हम करते क्या है कि उसके ऊपर हम सूखा कपड़ा डाल देते हैं और सूखा कपड़ा फिर करता क्या है, उस फर्श का जो भी पानी होता है उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद हम उस कपड़े को वहाँ से हटा देते हैं और हम वो देखते हैं कि वो वाला जो फर्श है हमारा, वो सरफेस है, वो साफ हो चुका, मतलब वहाँ पे पानी नहीं रहता। ये सिंपल प्रोसेस होती है एडजॉर्प्शन की, कि इसने जो फर्श पे हमारा पानी उसके ऊपर हमने ये कपड़ा डाला, फिर इस कपड़े ने क्या किया, ड्राई क्लॉथ सूखा कपड़ा डाला और इसने क्या किया, इस कपड़े के जो वाटर मॉलिक्यूल्स है उसको ले खींच लिया और हमारा एक ड्राई सरफेस वो हमें मिल चुका। ये हमारा फार्मास्यूटिकल में कैसे काम आता है कि हमारे होते हैं कुछ डेसिकेंट पार्टिकल होते हैं, वो क्या करते हैं वाटर मॉलिक्यूल को सभी को एब्जॉर्ब करते हैं। जो एग्जांपल जैसे सिलिका जेल है, तो कहीं पे आपको कोई ड्राई करना है कोई फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में, तो वहाँ पे हम क्या करते हैं सिलिका जेल डाल देते हैं, जो जितने भी वहाँ का मॉइस्चर होता है, वाटर कंटेंट होता है, सबको वो एब्जॉर्ब कर लेता है और उस जगह को हमारे ड्राई कर देता है। और एक्सट्रैक्शन हम समझें तो ये हमारा एक्सट्रैक्ट करके हम वाटर मॉलिक्यूल को यहाँ से जैसे एक्सट्रैक्ट कर दिया और हमारा ये सरफेस खाली हो जाता है। ये सिंपल हमारी नॉन थर्मल कुछ प्रोसेसेस थी drying की। अब हम देख लेते हैं ऑब्जेक्टिव एंड एप्लीकेशन इसके क्या क्या हैं। तो हमारा जो drying है वो नेसेसरी किसके लिए है, लाइट वेट करने के लिए। मतलब अगर आपको एक चीज़ पता होगी कि जब कपड़े हम धो देते हैं, सिंपल समझिए, तो हम जब उसको डालने जाते हैं छत वगैरह पे, तो जब बाल्टी में हम कपड़े रख के ले जाते हैं वो कितनी भारी होती है, लेकिन जब शाम को हम उनको वापस उठा के लाते हैं सूखने के बाद, तो वो कितने ज़्यादा हल्के लगते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो पूरे सूख चुके हैं, ड्राई हो चुके हैं, तो उनका जो पानी था, मतलब जो गीले थे पानी था, वो पूरा क्या हो गया, उड़ चुका है। धूप में क्या हो चुका है, वेपरेट हो चुका है। तो इससे क्या होगा, इससे हम समझते हैं कि जो पानी होता है, वाटर होता है, उसमें वेट होता है। तो क्या है कि अगर हम drying प्रोसेस कर दें तो इसके द्वारा क्या होगा, कोई भी सॉलिड पार्टिकल है उसका पानी पानी सारा रिमूव हो जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, हल्का हो जाएगा और वेट रिड्यूस कर सकते हैं इसके द्वारा। तो जो हमारे ड्रग पार्टिकल ये होते हैं, इनको जब हम ड्राई फॉर्म में कर लेते हैं, वेट रिड्यूस हो जाएगा, तो हमको कितने फ़ायदे हैं, उनको ले जाने में कहीं दिक्कत नहीं होगी, उनको स्टोर करने में दिक्कत नहीं होगी, ये बहुत सारे फ़ायदे हैं। उसके बाद क्या है, इट इंक्रीज स्टेबिलिटी। अब स्टेबिलिटी कैसे इंक्रीज करते हैं, तो रिमूव ऑफ मॉइस्चर Moisture significant decrease rate of chem. अब यहाँ तीन चीज़ें आप ध्यान से समझना, decrease rate of chemical reaction, एक केमिकल रिएक्शन डिक्रीज, दूसरी चांस ऑफ माइक्रोबियल अटैक को डिक्रीज करता है, तीसरा हमारा एंजाइमेटिक एक्शन को डिक्रीज करता है। इसको समझते हैं कैसे कि हम समझते हैं जब हमारा पानी किसी भी ड्रग या कहीं पे मिला हुआ होता है तो वो रिएक्ट ज़्यादा करता है। एक्वस वाला आपने सुना होगा कि एक्वस सॉल्यूशन एक्वस रिएक्शन ज़्यादा देते हैं। तो जब हम अगर पानी को रिएक्ट मतलब पानी को रिमूव कर देते हैं, जिस वजह से हमारी जो केमिकल रिएक्शन है वो डिक्रीज हो जाती है, केमिकल रिएक्शन के रेट, और केमिकल रिएक्शन डिक्रीज हो जाती है और पानी कम है, इसलिए हमारे जो माइक्रोबियल अटैक, हम Microbiology में पढ़ रहे हैं कि जो हमारे माइक्रोब्स होते हैं बैक्टीरिया, उनको पानी की रिक्वायरमेंट होती है बहुत ज़्यादा। अगर हम पानी को ही रिमूव कर देंगे तो उनके अटैक भी बहुत कम हो जाएंगे, तो यहाँ पे माइक्रोबियल अटैक भी डिक्रीज हो जाएंगे, जिस वजह से हमारे जो नो स्पॉइलेज होता है, मतलब जो बैक्टीरिया वायरसेस की वजह से जो हमारा खाना ख़राब हो जाता है वो भी यहाँ पे कम हो जाती है। क्या देखा होगा ब्रेड वगैरह ये है, रोटी वगैरह अगर इनमें पानी लग जाए, गीली हो जाए तो ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं, और सूखी रखी रहें तो बची रहती हैं। तीसरा हमारा एंजाइमेटिक एक्शन, मतलब एंजाइम वगैरह के एक्शन में भी ये कम हो जाता है पानी रिमूव करने की वजह से, और जब ये तीनों चीज़ें कम हो जाती हैं तो हमारी जो स्टेबिलिटी है उसकी वो बढ़ जाती है। तीसरी क्या है कि जो विस्कस एंड स्टिकी मटेरियल होते हैं, जो चिपचिपे और गाढ़े मटेरियल होते हैं, उसमें अगर हम सुखा देते हैं तो उनकी फ्लो प्रॉपर्टी थोड़ी इंप्रूव हो जाती है। चौथी क्या है कि drying प्रोडक्शन ऑफ टैबलेट। अब हमको पता है टैबलेट ग्रैनुल ये हम पढ़ा बनाते हैं जब सॉलिड पार्टिकल होते हैं ये, तो इनको हम क्या जितना सूखा रखें जितना वो उतना अच्छा होता है। तो ये क्या है कि जब हम वाटर को रिमूव कर देते हैं drying प्रोसेस के द्वारा तो इसकी इम्प्रूव हो जाती है फ्लो प्रॉपर्टी और कंप्रेशन में बहुत हेल्प होती है, जो हम टैबलेट बनाते हैं कंप्रेशन के द्वारा उसमें भी। इसके बाद help in the production of bulk drug. अब हमें जो ज़्यादा मात्रा में ड्रग पार्टिकल बनाने पड़ते हैं उनमें हम मतलब ये ज़्यादातर ध्यान रखा जाता है कि उसमें कोई हमारा मॉइस्चर ना हो जिस वजह से वो ख़राब ना हो, तो हम drying प्रोसेस के द्वारा इस चीज़ को मेंटेन कर सकते हैं। इसलिए ये हमारे प्रोडक्शन में भी हेल्प करते हैं और ड्रग प्रोडक्ट की प्रिजर्वेशन में भी हेल्प करती है drying प्रोसेस। इसके बाद हम इसकी मैकेनिज्म समझते हैं। सिंपल क्या है कि ऑन थर्मल प्रोसेस, मतलब थर्मल प्रोसेस में जो हम हीट के द्वारा कर रहे थे उसमें हमारी दो मेन प्रोसेस होती हैं, एक हमारी हीट ट्रांसफ़र है, एक हमारी मास ट्रांसफ़र है। अब हीट ट्रांसफ़र सिंपल वर्ड से समझे तो क्या है, in this heat is generated within the solid, मतलब जिस सॉलिड का हमें मतलब हीट ट्रांसफ़र, जिस सॉलिड को हमें drying करना है उस सॉलिड पहले क्या करती है, उस सॉलिड में पूरी हीट जनरेट हो जाती है। उसके बाद and flow to the exterior surface, और फिर उसका जो बाहर बाहर का पूरा सरफेस है उस पूरे में हमारी क्या है हीट ट्रांसफ़र हो जाती है। तो हमारी पहले में क्या हो रहा है, हीट ट्रांसफ़र हो रही है। दूसरी हमारी क्या है मास ट्रांसफ़र। अब इसमें क्या है कि जो अगर सॉलिड है कोई तो वो गीला है तो उसके द्वारा जो, जो हमारा वाटर मॉलिक्यूल्स है वही तो रिमूव होगा, और वाटर मॉलिक्यूल्स का कुछ मास भी होता है, इस वजह से हम इसको मास ट्रांसफ़र भी बोलते हैं। तो हम पढ़ेंगे it involve the movement of the moisture to the surface of the solid, मतलब जो सॉलिड के सरफेस पे हमारे मॉइस्चर है वो मूव करते हैं, और मूव करने के बाद वो क्या करते हैं subsequent evaporation from the surface. अब वो सरफेस से लगातार एवापोरेट भी होते रहते हैं, और धीरे धीरे जब सारे मॉलिक्यूल्स एवापोरेट हो जाएंगे तो हमारा जो कंटेंट है वो क्या हो जाएगा, मतलब वाटर से फ्री हो जाएगा और हमारा कंटेंट जो ड्राई हो जाएगा। अब इसको हम समझते हैं डायग्राम की हेल्प से सिंपली। तो ये समझिए कि ये हमारा एक सॉलिड पार्टिकल है ये, और ये हमारे जो ब्लू ब्लू कलर में है ये हमारे क्या है, वाटर कंटेंट है इसमें। अब हमने क्या किया, यहाँ से हमने इसमें हीट सप्लाई की। जैसे ही हम हीट अप्लाई करेंगे तो ये जो हमारा ये पूरा सॉलिड है ये हमारा पहले गर्म हो जाएगा। आप रेड कलर से समझिए हमारा पूरा गर्म हो गया, ठीक है। अब हमारा हीट पूरा गर्म हो गया। पहले तो यहाँ पे क्या हुई, हीट ट्रांसफ़र हुई, कि हमारी हीट ट्रांसफ़र हो गई पूरे सॉलिड में, और हमारा जो पूरा जो मटेरियल सॉलिड मटेरियल है वो पूरा का पूरा गर्म हो गया। अब हमारे दूसरे में आती है मास ट्रांसफ़र। अब मास ट्रांसफ़र में हमारा क्या होता था कि इसमें तो यहाँ हमारे हीट ट्रांसफ़र यहाँ से सॉलिड में पूरे में हो चुका था। अब हमारा होगा मास ट्रांसफ़र। तो मास ट्रांसफ़र में क्या होगा कि यहाँ से जैसे ये पूरा हमारा गर्म हो गया सॉलिड, तो अब इसके ऊपर जो हमारे लिक्विड प्रेजेंट है वो गर्म हो जाएंगे, और लिक्विड हमारे यहाँ रेड रेड में देखिए पूरे गर्म हो चुके हैं। उसके बाद क्या होंगे, ये हमारे क्या हो जाएंगे, एवोपरेट होना स्टार्ट हो जाएंगे और हमारे ये उड़ जाएंगे ऊपर। तो क्या हुआ यहाँ पे कि इधर से इधर जो हमारा यहाँ से यहाँ तक गया तो हमारे हीट ट्रांसफर हुई पूरे सॉलिड में। उसके बाद ये सॉलिड के ऊपर जो हमारा पूरा जितना लिक्विड कंटेंट था, मॉइस्चर कंटेंट था, उसने उस हीट को एब्जॉर्ब किया और ख़ुद को वेपराइज कर लिया और सारा का सारा ऊपर क्या हुआ, एवोपरेट हो गया। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं मास ट्रांसफ़र, मतलब कुछ मास था जो हमारा कुछ कंटेंट मतलब रिमूव हो गया, ट्रांसफ़र हो गया ऊपर, तो इसको हम बोलते हैं मास ट्रांसफ़र। ये हमारे सिंपल थे दो, ये हमारा सिंपल मैकेनिज्म है। अब हमारी है कुछ थ्योरी भी है इसकी, तो हम यहाँ पे दो थ्योरी को देखेंगे जो हमारी drying की थ्योरी है, जिसको हम मैकेनिज्म के अंदर ही देखते हैं। सिंपल है, तो हमारी पहली है डिफ्यूज़न थ्योरी, दूसरी हमारी है कैपिलरी थ्योरी। डिफ्यूज़न थ्योरी बहुत ही सिंपल है। तो हम डिफ्यूज़न का नियम जानते हैं कि डिफ्यूज़न का नियम ये होता है कि कोई भी सबस्टेंस या मॉलिक्यूल कुछ भी है वो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाएगा। और हायर कंसंट्रेशन का मतलब क्या है कि हाई टेम्परेचर यहाँ पे होगा, मतलब कोई क्या है ज़्यादा गर्म, यहाँ पे हम बोल सकते हैं ज़्यादा गर्म है, और ये हमारा क्या है कम गर्म है, ये क्या है कम गर्म। तो हमारा जो कंपाउंड, जो हमारी हीट है वो ज़्यादा गर्म से कम गर्म की तरफ जाएगी। ये हमारा सिंपल, आप इतना याद रखो कि ज़्यादा गर्म से कम गर्म की तरफ हमारा जाता है, मतलब हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ। अब एक एग्जांपल समझते हैं इसका, बहुत सिंपल, कि आपने कभी देखा होगा कि आप क्या लाए, फ्रीज से एक बोतल पानी लेके आए और एक बोतल आपने सिंपल ले लिया गर्म पानी करके लाए। अब आपने यहाँ पे रख दिया एक रूम में, और एक रूम में आपने रखा तो रूम का टेम्परेचर, ये आप जो गर्म जो आप फ्रीज से पानी लाए हैं इसका टेम्परेचर आप मानिए टेन डिग्री है, फ्रीज से जो लेके आए हैं, और जो आपने गर्म कर रखा है इसका टेम्परेचर आप मानिए थर्टी डिग्री है। अब आप क्या लेके आए, एक रूम में आपने एक रूम में इन दोनों को रख दिया और रूम के अंदर जो टेम्परेचर है वो है क्या है, बीस डिग्री सेल्सियस। तो अब आप देखेंगे कि जो हम ठंडा पानी लेके आए थे ना वो थोड़ा गर्म हमको लगेगा, क्योंकि वो दस डिग्री से बीस पे पहुंच जाएगा, क्योंकि हमारी जो हीट ट्रांसफ़र है वो क्या होती है हाई से लो की तरफ। तो हमारे रूम टेम्परेचर पे जो बीस डिग्री है वो क्या करेगी, ठंडे पानी पे लगेगी जाके हीट। तो हमारा क्या हो जाएगा, ये पानी जो है दस से, और तब तक लगती है जब तक ये बराबर ना हो जाए दोनों में, जब तक ये दोनों का टेम्परेचर बराबर ना हो जाए। तो हमारी हीट यहाँ से यहाँ पे लगेगी, क्योंकि इसका बीस है इसका दस है, और दोनों जब यहाँ पे पंद्रह पंद्रह हो जाएंगे, इक्विलिब्रियम में हो जाएंगे, तब तक हमारे ये टेम्परेचर दोनों में मतलब जो हमारी हीट है वो ट्रांसफ़र होती रहेगी। अब यहाँ पे हम देखते हैं इसका क्या है, थर्टी है, इसका क्या है ट्वेंटी, तो यहाँ हमारा इसका हीट यहाँ पे रूम टेम्परेचर में पूरे मिलेगी और ये हमारी बराबर बराबर हो जाएगी। तो ये भी हमारी ये पाँच कम पंद्रह और ये भी हमारी पंद्रह। तो हम देखते हैं कि हमारे जो तीनों का टेम्परेचर है वो रूम टेम मतलब इक्वल हो जाएगा इक्विलिब्रियम में। तब जाके हम देखते हैं कि हमारा जो ठंडा पानी था वो भी बराबर हो गया और जो हमारे गर्म पानी करके लाए थे वो भी बराबर हो जाएगा। आपको दोनों के दोनों क्या मिलेंगे, बराबर मिलेंगे एक रूम टेम्परेचर पे। तो ये सिंपल हमारा होता है। तो इससे हम समझते हैं क्या है कि जो हमारा जो हीट है वो हमारी क्या थी, हाई से लो की तरफ जा रही है, यहाँ भी हाई से लो की तरफ मूव करती है। इतना सिंपल इसका फंडा है। अब यहाँ पे समझ गए। अब हम देखते हैं डिफ्यूजन थ्योरी में हो क्या रहा है कि हमारे हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जा रही है हीट। तो जैसे ही हम यहाँ पे गर्म करेंगे किसी पार्टिकल को, यहाँ से देखिए तो हमारा जो सबसे नीचे जो हमारे पार्टिकल हैं वाटर के किसी भी सॉलिड में जो मॉइस्चर है उसके सबसे नीचे के जो पार्टिकल है वो गर्म हो गए। उसके बाद वो अपनी हीट क्या करेंगे, आगे वाले इसको सप्लाई करेंगे। फिर ये गर्म हो जाएंगे और इनके मुकाबले ये ऊपर वाले ये तो ठंडे हैं तो ये इसको हीट प्रोवाइड करेंगे, ये इसको कंटिन्यू कर रहे हैं, ये इसको करेंगे, और इनके मुकाबले ऊपर वाले बिल्कुल ठंडे हैं तो ये इसको प्रोवाइड करेंगे। और धीरे धीरे ऐसे हीट जाती रहेगी और सबसे ऊपर वाले के पास किसी को हीट देने के लिए नहीं है तो वो अपने आप का क्या करते हैं, फेस चेंज कर लेते हैं और वो वेपर में कन्वर्ट होके उड़ जाते हैं। इसी तरह हमारी ये कंटिन्यूस चलती रहती है, ये हीट, ये हीट, ये हीट, पहले ये उड़ जाती है पूरी लाइन, फिर ये वाली उड़ जाती है, ये उड़ जाती है, फिर लास्ट के बचते हैं ये भी हमारे उड़ जाते हैं और हमारा जो सॉलिड है वो बिल्कुल free of, free of water हो जाता है, मतलब मॉइस्चर फ्री हो जाता है और हमें एक ड्राई प्रोडक्ट फॉर्म हो जाता है। ये हमारी क्या है, डिफ्यूज़न थ्योरी। दूसरी हमारी है कैपिलरी थ्योरी। तो यहाँ पे हम कैपिलरी थ्योरी में ये मानते हैं कि हमारा जैसे कोई ये एक सॉलिड है तो हम मानते हैं कि इसमें हमारे छोटे-छोटे वॉइड्स बने होते हैं। वॉइड्स हम जानते हैं मतलब छेद, तो वो यहाँ पे जो होते हैं छेद वो कैपिलरी लाइक होते हैं, मतलब ये हम कह सकते हैं कैपिलरी लाइक वॉइड्स ये होते हैं। अब जो हमारा कंटेंट है, जैसे ये हमारा पूरा का पूरा सॉलिड है, ये हमारा पूरा है सॉलिड, और हमारे यहाँ पे हैं ये लिक्विड, ये हमारे वाटर कंटेंट है। अब जैसे ही हम इसको हीट प्रोवाइड करते हैं, यहाँ से हम यहाँ से इसको हीट प्रोवाइड करेंगे, होगा क्या कि ये वाले जो हमारे हैं ये हमारे इस वॉइड्स के अंदर हमारे सारे के सारे जो कंटेंट है वो चले जाएंगे और हमें यहाँ से ये सॉलिड जो भी मतलब लिक्विड है, वाटर है, वो इस वॉइड्स के अंदर, कैपिलरी लाइक वॉइड्स हैं, इनके अंदर चले जाते हैं और हमारा जो कंटेंट है ये फाइनली हमें बिल्कुल फ्री ऑफ वाटर मिल जाता है। और यही हमारी सिंपल कैपिलरी थ्योरी कहती है। तो I hope आप लोगों को ये पूरा का पूरा समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम अपने इक्विलिब्रियम मॉइस्चर कंटेंट और रेट ऑफ drying कर्व को Cover करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को अगर अच्छी लगी हो, समझ आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आगे की वीडियोस के लिए। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye. और अगर आपको फर्दर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं और आपको जो नोट्स आप चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए या आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स सारे मिल जाएंगे।